The distraction is not only in the West.
मन का भटकाव सिर्फ पश्चिम में नहीं होता। जो अपना ध्यान भटकाना चाहते हैं उनके लिए भटकने के लिए हर जगह है, सिर्फ पश्चिम में ही नहीं। और बस आज ही नहीं, हजार साल पहले भी लोग भटक जाते थे, मेरा यकीन कीजिए। ये मत सोचिए कि हजार साल पहले हर कोई एकाग्र और शानदार था, नहीं, वो उतने ही अच्छे या उतने ही बुरे थे जितने कि आप हैं। वो भी छोटे ग्रुप में गपशप करते थे। अब हम दुनिया भर में गपशप कर रहे हैं। तो ऐसी क्या चीज़ है जो मुझे करनी चाहिए एकाग्र होने के लिए या जो मिल रहा है उसे ग्रहण करने के लिए? बहुत आसान है। खुद को याद दिलाइए, कल सुबह जब आप जागते हैं तो चेक कीजिए, अभी तक मैं जिंदा हूं, क्योंकि हर दिन इस धरती पर दस लाख से भी ज्यादा लोग मर जाते हैं। आप कल सुबह जाग गए, लाखों लोग कल सुबह नहीं जागे, कल सुबह नहीं जागेंगे, यकीन मानिए। आप जाग गए, बस चेक करें, आप अभी भी जिंदा हैं। बहुत बढ़िया है, आप अभी जीवित हैं। कम से कम क्या आप मुस्कुरा सकते हैं? ओह, मैं अभी जिंदा हूं, वाह। बस उन तीन चार पांच लोगों को भी चेक करें जो आपके जीवन में वाकई मायने रखते हैं। चेक करें, वे सब जीवित हैं। क्योंकि अगर दस लाख लोग मर गए तो कम से कम एक करोड़ लोगों ने अपने किसी प्रियजन को खो दिया है। तो वो सभी जो जो आपके लिए वाकई मायने रखते हैं, आप जीवित हैं, वो जीवित हैं, बहुत बढ़िया। आज बहुत जबरदस्त दिन है। इसे हल्के में मत लीजिए, ये कोई मजाक नहीं है। क्योंकि मैं आपको ये इसलिए याद दिला रहा हूं क्योंकि ज्यादातर लोग सोचते हैं दूसरे लोग मरते हैं। मैं नहीं, सिर्फ दूसरे लोग मरते हैं। नहीं नहीं, आप और मैं भी मरेंगे। सद्गुरु, मैं एक आध्यात्मिक सवाल पूछ रहा हूं और आप मुझे डरावनी चीजें याद दिला रहे हैं। नहीं, इसमें डरने को कुछ नहीं है।
Death is the one common denominator among all of us, isn't it?
मौत एक ऐसी चीज है जो हम सब के लिए है। हमारे बारे में जो चीज एक सी है, आप चाहे काले, सफेद, नीले, पीले हों, आप जिस तरह भी हों, आदमी, औरत या दूसरे छह लिंग, आप चाहे जो कुछ हो, हम सबके बीच जो एक चीज समान है वो है हम एक दिन मर जाएँगे। मृत्यु की सार्वभौमिकता को देखें।
Only when you
जब आप खुद को याद दिलाते हैं कि आप नश्वर हैं, सिर्फ तभी अपने अस्तित्व की भौतिकता से परे कुछ और जानने की चाहत एक सक्रिय प्रक्रिया बनती है। आप ग्रहणशील सिर्फ तभी बनेंगे जब आप जान जाते हैं कि ये शरीर जो आप ढो रहे हैं, ये मनोवैज्ञानिक नाटक जिससे आप गुजर रहे हैं, अभी ये सब चल रहा है, लेकिन एक दिन ये खत्म हो जाएगा।
one day, poof, it'll end.
बहुत आसानी से ये खत्म हो जाएगा। आपको बस इंतजार करना है। देखिए, मृत्यु को हासिल करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस इंतजार करना है। अपने और दूसरों के लिए भी। लोग आकर कहते हैं, सद्गुरु ये आदमी मेरा दुश्मन, मैं इसे सहन नहीं कर सकता। मैं कहता हूँ बस इंतजार कीजिए, आपको कुछ नहीं करना है, बस इंतजार कीजिए। एक न एक दिन आपको उससे छुटकारा मिल जाएगा, या तो वो मरेगा या आप। तो ऐसा करें, हर घंटे, अभी साढ़े सात बजे हैं, मैं अभी जिंदा हूं, बढ़िया। आज साढ़े छह से साढ़े सात बजे तक आप जानते हैं कितने लोग मर गए, लेकिन अभी मैं उनमें से नहीं हूं। तो अगर आप अपने नश्वर प्रकृति के प्रति लगातार सचेतन हैं, तो आप अपने अस्तित्व के आध्यात्मिक आयाम के प्रति सौ फीसदी जीवंत हो जाएँगे। क्योंकि कहीं न कहीं ऐसा नहीं कि बौद्धिक रूप से आप नहीं जानते, लेकिन अपने अनुभव में आप अमर हैं। क्योंकि जब मैं आपके खरीदे हुए जूतों की संख्या देखता हूँ तो ऐसा लगता है कि आप दस हजार साल तक जीने वाले हैं। कपड़ों और जूतों की संख्या, जब मैं उन्हें देखता हूँ, ऐसा लगता है कि तमामों लोग हजार या दस हजार साल जीने का सोच रहे हैं। नहीं नहीं नहीं, यह जीवन बहुत छोटा है। अगर आप जानते हैं कि यह जीवन छोटा है और आप निश्चय ही नश्वर हैं, तो हम इसे योग से लंबा करने की कोशिश करेंगे। हुँ? हम इसे खींचने की और इसे थोड़ा और लंबा करने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप फिर भी मरेंगे। अगर आप अपने जीवन के हर पल में इस बात के प्रति जागरूक हैं, शुरुआत में थोड़ा संघर्ष हो सकता है, लेकिन फिर भी खुद को हर मिनट याद दिलाइए कि मैं नश्वर हूँ, किसी दिन मैं मर जाऊँगा, और यह आज भी हो सकता है। मृत्यु को लेकर सहज रहिए, तब इस भौतिक प्रकृति से परे जो है उसे जानने की लालसा आपके अंदर फूट पड़ेगी। एक बार अगर यह लालसा आ गई तो आप सौ फीसदी ग्रहणशील हो जाएँगे हर उस चीज के प्रति जिसका मैं प्रतीक हूँ।